आज हम बनाएंगे तिल भुग्गा। तिल भुग्गा दूध और तिल से बन के तैयार होता है और मिठास के लिए हम इसमें शक्कर भी यूज कर सकते हैं और गुड़ भी यूज कर सकते हैं। तिल भुग्गा को आप तिल की बर्फ़ी भी बोल सकते हो। दूध और तिल से बन के तैयार होता है। आप इसको देख सकते हो, बहुत सॉफ्ट अंदर से बनी हुई है। जिस तरीके की मावा पेड़ा का टेक्सचर होता है उसी तरीके से ये बनता है। और आप इसको जो भी शेप देना चाहो दे सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सफ़ेद वाला तिल ले लेंगे एक कप। तिल को रोस्ट करेंगे। एक्चुअली कोई भी तिल में इसको हम बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन जो वाइट तिल है वो अच्छा दिखता है। तीनों तरह की, तीनों कलर की तिल आता है, जैसे कि एक ब्लैक है, एक वाइट है और एक बीच वाला है थोड़ा सा ग्रे कलर का आता है। ये वाला तिल में जो हम बनाएंगे आज वाइट वाला तिल है। बिना घी और तेल की इसको रोस्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा इसको भूनना नहीं है, थोड़ा टाइम रोस्ट करेंगे। जब इसमें से एक आवाज़ आएगा, तिल थोड़ी देर गर्म होने के बाद फूटना स्टार्ट हो जाता है, थोड़ा सा आवाज़ आता है, तभी हम फ्लेम को बंद करके एक दूसरा प्लेट में तिल को शिफ्ट कर लेंगे। बहुत कम टाइम लगता है तिल को भूनने के लिए, बस दो से ढाई मिनट के अंदर ये भून के तैयार हो जाता है, वो भी स्लो मीडियम फ्लेम में। कुछ टाइम भूनने के बाद तिल अभी अच्छी तरीके से कुक होके तैयार हो चुका है और ज़्यादा इसको नहीं भूनना है। आप इसको देख सकते हो, हल्का इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो अभी हम एक प्लेट में इसको ले लेंगे। प्लेट में लेने के बाद इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। पूरा ठंडा हो जाने के बाद या गुनगुना रहने के टाइम इसको हम ब्लेंड करके तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा टाइम इसको छोड़ देते हैं। 15 मिनट के ऊपर हो चुका है, तिल अभी हल्का गुनगुना है। छोटा वाला ब्लेंडर की जार हम यूज़ करेंगे इसको पीसने के लिए और कम मात्रा में तिल लेंगे एक बार में, दो बार में इसको ब्लेंड करके तैयार करेंगे। तिल का पाउडर बनाना है अच्छे से। ये ब्लेंडर की जार में नॉर्मली हम लोग मसाला वगैरह पीसते हैं, उसको यूज़ करेंगे क्योंकि उसमें ही सब चीज़ बारीक से पीस के तैयार होता है। तो अभी हम इसको ब्लेंड कर लेंगे। तिल का पाउडर अभी बन चुका है, आप देख सकते हो हल्का दरदरा है, पूरा पाउडर नहीं बना है। एक लीटर दूध को गर्म करेंगे, दूध को गाढ़ा करके तैयार करेंगे। बस इसको उबालना है और बीच-बीच में चलाते रहना है। दूध आधा से कम जब हो जाएगा तब हम इसको यूज़ करेंगे मिठाई के लिए। दूध को गाढ़ा करने के लिए तो थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है। अगर आप इंस्टेंट इसको बनाना चाहते हो तो आधा दूध ले लेना। मैंने यहाँ एक लीटर दूध लिया है, आप हाफ लीटर दूध ले लेना और फिर दूध में जब उबल आएगा उसमें half cup milk powder add कर लेना। जिस तरीके की हम इंस्टेंट मावा बनाते हैं ना, उसी तरीके से। फिर दूध भी जल्दी गाढ़ा बन जाएगा और मिठाई भी उसी हिसाब से जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। दूध अभी उबलने लगा है, थोड़ा थोड़ा बीच बीच में मिलाते हुए इसको उबालेंगे।
कुछ टाइम उबालने के बाद दूध का मात्रा अभी कम हो चुका है, दूध आधा हो चुका है। हम इसमें गुड़ भी ऐड कर सकते हैं या शक्कर भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ शक्कर ऐड करूँगी चार टेबल स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर की मात्रा थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हो। जो भी कंसिस्टेंसी में दूध होगा, शक्कर डालने के बाद और थोड़ा सा पतला हो जाएगा। थोड़ी देर उबलने के बाद फिर से ये प्रॉपर कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। और पाँच मिनट मैंने उबाल लिया है। दूध अभी गाढ़ा हो चुका है। कढ़ाई के साइड में जो भी लग के जम गया है दूध, उसको निकाल देंगे। फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। तीन इलायची को मैंने कूट के रखा था, उसको डाल देंगे। फिर से एक बार मिला देंगे। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके तिल की पाउडर को डालेंगे और इसको मिक्स करते रहेंगे। एक साथ नहीं डालना है, इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके डालते हुए इसको मिलाना है और फ्लेम को स्लो रखना है। अभी ये बहुत पतला दिख रहा है, थोड़ा सा टाइम इसको कुक करने के बाद सूखा तिल इसमें हमने डाले हैं तो ये गाढ़ा बन जाएगा। और दो मिनट मैंने कुक किया तो तिल अभी गाढ़ा हो चुका है और प्रॉपर कंसिस्टेंसी में आ चुका है। अभी हम फ्लेम को बंद करेंगे और इसको 10 से 15 मिनट तक छोड़ देंगे। तिल और दूध का मिक्स अभी गुनगुना है, इसी टाइम इसको हमको शेप देना है। अब जो भी शेप में बनाना चाहो बना सकते हो। मैं राउंड शेप में बनाऊंगी इसको, तो थोड़ा छोटा सा गोला मैंने हाथ में ले लिया है। इसको हम राउंड शेप दे देंगे। आप कोई भी कुकी कटर में इसको शेप दे सकते हो, नहीं तो इस तरीके से पेड़े का आकार भी दे सकते हो। ये एक बॉटल का कवर है, इसमें से मैं कट करूंगी राउंड शेप में। बस इस तरीके से कट करना है। थोड़ा सा साइज कर लेंगे। थोड़ा सा भुना हुआ तिल को मैंने निकाल के रखा था, इसके ऊपर हम वो तिल को लगा देंगे सजाने के लिए। आप इसके ऊपर कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ सिर्फ भुना हुआ तिल से इसको सजाने वाली हूँ। एक तिल भुग्गा या तिल का मिठाई बन के तैयार हो चुका है। और एक बना के मैं आपको दिखा देती हूँ। आप इसको जितना बड़ा या छोटा आकार कर सकते हो आपकी टेस्ट के हिसाब से, लड्डू जैसा भी शेप दे सकते हो, पेड़े जैसा भी शेप दे सकते हो, क्योंकि ये सॉफ्ट रहता है तो जो भी शेप दोगे इसमें से बन के तैयार हो जाता है। सेम तरीके से इसको बना के तैयार करेंगे।
और ऊपर थोड़ा सा तिल लगा देंगे। सेम प्रोसेस में जितना भी दूध और तिल का मिक्स है सब में से इस तरीके से मिठाई बना के तैयार करेंगे। सारे मिक्स से मैंने मिठाई बना के तैयार कर दी है। अभी हमारा तिल भुग्गा का प्लेट बन के तैयार है। आप देख सकते हो कितना अच्छा ये दिख रहा है। अगर आप इसके ऊपर काजू या पिस्ता ऐड करोगे तो ये और भी अलग तरीके की सुंदर दिखेगा। एक को तोड़ के हम देखते हैं। फ्रिज में भी अगर हम इसको रखते हैं ये स्ट्रांग नहीं होता है, इस तरीके की सॉफ्ट ही बन के रहता है और बहुत अच्छे से बन के तैयार होता है। आप भी इस लोहड़ी में तिल भुग्गा एक बार बना के तैयार करें। इस प्रोसेस में बहुत अच्छा बनता है और जल्दी बन के तैयार होता है। और आप इसको जो भी शेप देना चाहे वो अपनी मर्जी से दे सकते हो। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नए रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करने से मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।